Dear students, आज इस video में हम आपको character of a happy life नामक कविता जो कि सर हेनरी वॉटन द्वारा कंपोज की गई है, इसका सेंट्रल आइडिया, केंद्रीय भाव बतलाने जा रहे हैं। आइए शुरू करते हैं। In this poem the poet describes the qualities of a really happy man. इस कविता में कवि एक वास्तविक रूप से प्रसन्न व्यक्ति के गुणों का वर्णन करता है। A happy man is honest and truthful. एक प्रसन्न व्यक्ति ईमानदार और सच्चा होता है। He is the master of his passions. वो अपनी भावनाओं का, इच्छाओं का स्वामी होता है। He is not afraid of death. वो मृत्यु से भी नहीं डरता है, अर्थात उसे मृत्यु का भय भी नहीं होता है। He does not care for the love of the prince और the criticism of the common people. वो किसी राजा के प्रेम अथवा किसी सामान्य व्यक्ति द्वारा की जाने वाली आलोचना की भी परवाह नहीं करता है। He is free from rumours. वो अफवाहों से मुक्त होता है। He depends upon the voice of his conscience. वो व्यक्ति अपनी आत्मा की आवाज़ पर निर्भर करता है। He does not care for false flattery. वो झूठी चापलूसी की परवाह नहीं करता है। He is not jealous of anyone's progress. और न ही वो किसी दूसरे व्यक्ति की प्रगति से ईर्ष्या करता है। He is a God fearing man. वो ईश्वर से डरने वाला मनुष्य होता है, अर्थात उसके अंदर सिर्फ ईश्वर से भय होता है। And remembers him day and night. और वो उस ईश्वर की पूजा सुबह शाम दिन रात हमेशा करता रहता है।
He passes his time in the company of a good book or a good friend. वो अपने समय को एक अच्छी पुस्तक अथवा एक अच्छे मित्र की संगति में व्यतीत करता है। He does not care for rise or fall in life. वो जीवन में उत्थान अथवा पतन की परवाह नहीं करता है। He is rich in heart and is lord of himself. वो विशाल हृदय वाला व्यक्ति होता है और अपना खुद का स्वामी होता है। धन्यवाद। सेंट्रल आइडिया के बाद अब हम एक्सप्लेनेशन की शुरुआत करने जा रहे हैं, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला stanza, how happy is he born or taught that serveth not another's will, whose armour is his honest thought and simple truth his utmost skill. Reference to the context. These lines have been quoted from the poem Character of a Happy Life, composed by Sir Henry Wotton. In the present stanza, the poet tells us about the secret of a happy life. He says that some of the essential qualities of a happy man are freedom, honesty and truth. उपयुक्त पंक्तियाँ Character Of A Happy Life नामक कविता से ली गई हैं। इसके रचयिता सर हेनरी वॉटन हैं। प्रस्तुत पद्यांश में कवि कहता है कि प्रसन्न जीवन का रहस्य क्या है। वो हमें इन पंक्तियों के माध्यम से प्रसन्न जीवन के रहस्य के विषय में बतलाता है। He says that some of the essential qualities of a happy man are freedom, honesty and truth. वो कहता है कि एक प्रसन्न व्यक्ति की जो कुछ आवश्यक गुण हैं उनमें उसकी आज़ादी, ईमानदारी एवं उसकी सच्चाई, ये प्रमुख गुण माने जाते हैं। एक्सप्लेनेशन, व्याख्या। The man who does not have to act as others wish is very happy. वो व्यक्ति जिसे दूसरों की इच्छा अनुसार कार्य नहीं करना होता है वो वास्तव में बहुत खुश होता है।
His life is virtuous with no ill will for anybody. उसके जीवन में किसी व्यक्ति के प्रति कोई दुर्भावना, कोई बुरी सोच नहीं होती है। He therefore needs no protection. इसलिए उसे किसी भी प्रकार की सुरक्षा की आवश्यकता नहीं होती है। Truth is his only talent. सत्य ही उसकी एकमात्र प्रतिभा होती है। He needs no other talent. और उसे किसी अन्य गुण अथवा प्रतिभा की आवश्यकता नहीं होती है। This is the gift of God. यह ईश्वर का उपहार है। विच हेल्प्स हिम, जो उसे मदद करता है, to lead a happy and honourable life, एक प्रसन्न और सम्मानजनक जीवन जीने में उसकी सहायता करता है। धन्यवाद।